हांजी स्टूडेंट्स आज अपनी प्लस वन क्लास सेक्शन दा सत्मा ऐसे वाटर आ ट्रू एलिक्सर जिसनों के डाक्टर डीवी जिंदर ने लिख्या हुया है उस दी कॉंप्रिहेंसिव एक्सप्रानेशन अते एनालेसिज कवर करांगे स्टूडेंट्स इस चेपटर दी सैरीज दा एह साधा पहला वीडियो हुयागा स्टूडेंट्स इस आसे दा नाम एग वाटर आट्रू ऑलिक्सर घटलॡब होनुदिगि ज अमृत envoy पाणी नू इक सच्चा अमृत केहा किया इस चैप्टर दे विच एसे इस चैप्टर दा म गिफ्ट दिते गए ने, उना दे विच्छो इक की है जी, वाटर, ता स्टुडेंट्स पहली लाइन दे विच्छ मैं एक फ्रेज वाल तो अडाते आन दिवाना चाहूंगा, वन अफ दा मोस्ट इंपोर्टेंट गिफ्ट्स वाल ते आन देो, काम तो ओरते ए वाला फ्रेज तुसी कई वरी पढ़ दे हो, लेकिन बच्छे गल्ती कर देने, की कर देने, फ्रेज दा मेन नाउन है, उसनों प्लूरल नहीं बना दे, जिमें एथे इंपोर्टेंट गिफ्ट्स हैंगा है, गिफ्ट देना ऐसे लगी होई है, इस फ्रेज दे विच्छ ज्यादा सारे गिफ्ट ने, लेकिन उनना दे विच्छों केवल एक गिफ्ट दी गाल हो रही है, ओ है वाटर, तुसी इस गाल दख्या लखना है, कि जदो भी तुसी ए फ्रेज यूज करना है, बहुत ही ज्यादा जरूरी गिफ्ट दे विच्छों इक, जदो उसी कईयां दी गाल करांगे, ताहीं इक दी गाल करांगे, इस करके असी है थे, प्लूरल बनाना है, तो मैं जदो भी तुनो चैप्टर दी रीडिंग करवाना हुना हुना है, कोई इस तरह दे इंपोर्टेंट फ्रेज आंदे हैं बच्छों, तो मैं जरूर दासदा हुना है, नेक्स्ट लाइन है जी, कि इट इस एस इसेंशल तो लाइफ एस एर, जिन्नी हवा साथे लेई जरूरी है, इसेंशल दा मतलब दा बच्छों, वेरी इंपोर्टेंट, मॉस्ट इंपोर्टेंट, बहुत ही ज्यादा जरूरी, जिन्नी साथी जिंदगी दे लेई हवा अब भी नहीं है, but with the advance of civilization, it sometimes goes unnoticed, that air and water, the two lifelines of this universe, are being polluted every day, पर जिमें जिमें उन देखो, civilization दी advancement हो रही है, no, civilization दा मतलब एथे हो गया, जी, सब्वेता, advance दा मतलब हो गया, विकास हो रहे है, जी, अगे बद रही है, जिस तरह दुनिया त्रकी कर रही है, सब्वेता अगे वाद रही है, ता कदे एहे, unnoticed चला जानदा है, unnoticed दा मतलब सड़ा त्यान नी जानदा था, एथे भी बचो एक फ्रेज है, go unnoticed, ता go unnoticed कठे ही आनदा है कई वरी, ता एदा मतलब होंदा है, जदा आपक इसे वल त्यान नी देंदे, ता go unnoticed दावी त्यान तुसी र होई है, ओहो दोने चीजां की हो रही हैंने, pollute हो रही हैंने, पर्दूशित हो रही हैंने, everyday rose, a day might come when this level of pollution increases so much that life becomes impossible, एक दिन अजेहा भी आ सागत है, के एहे, pollution दा लेवल, इस पर्दूशन दा जड़ा पदर है, एनना ज्यादा वजवे, के जिन्दगी ही impossible होजे, होजे, in that situation, air would become too toxic to be breathed in and water would become poisonous, उस situation देविच, उस हालत देविच, किस हालत देविच, जदो जिन्दगी impossible होगी, pollution दा लेवल बहुत ज्यादा बद गया, ता air की होजेगी एननी ज्यादा टॉक्सिक होजेगी, नो टॉक्सिक दा मतलब हुंदी है, जहरिली, ता air एनी ज्य ज्यादा हवा एननी ज्यादा जहरिली होजेगी कि असी ऊसनू बृइधीन ने कर साख़एँ, अधे बच्चेयो फ्रेजल वब है, बृइधीन दा मतलब हुंदा है, oxygen नू अंदर लेके जाना, हवा नू अंदर लेके जाना, ताशीयों असनू अंदर ही नहीं लेके जाश इत्सा नाउन लेकिन पॉइजनेस की हुंदे है जी? इत्सान एजेक्टिव एहे विशेशन दे तो अरते यूज होया थे के पानी जहरीला हो चुक्या हुएगा आर वी नोट दस रॉबिंग और दिस इनहेरिटिंग अवर फ्यूचर जेंडरेशन फ्रॉम देर लेजिटिमे राइट तो लिव उन अथे क्वेस्टिन पुच्या जा रहे है के यंदे की असी रॉब दा मतल हुंदा है लुटमार करनी दिस इनहेरिटिंग बच्चे हो तो अड़ी ग्लॉसरी दे विच लिख्या हुया है दिस इनहेरिट दा मतल लिख्या हुया है जी इट्सा वर्ब के टु प्रिवेंट समबड़ी इस्पैशली या सन और डॉटर फ्रॉम रिसीविंग वन्स मैनी प्रापटी आफ्टर देथ स्पोस करो किसी दी डैथ हो जान दिये ता उस तो बात जड़ी ऊज़ी प्रापटी हुन दिये या पैसा हुन दय है उस दे बच्चेयां कोल जान दै लेकिन आपा जे बच्चेया नूना दे इस अधिका आर्थों वंचित कर दिये उन्हों अपां डिस इन्हेरिट कहने है ता हुन्हों क्वेस्चन है कि कि असी अपने जडियां फ्यूचर जेनरेशन्स ने जो तो इकदे विच्चे साधियां पीडियां आ रहे हैं कि असी अऩनानूं डिस इन्हेर इंहों कर रहे हिं ओना दे इदिकार तो QA flu utan कि अउन्हों लुटनि रहे कि में जो को तो था लेजीटीमेट राइट है जिऊड़ जीवन बैक कानूनान हक मिलया है नाव लेजिटीमेट शबत वाड़ी ग्रॉसरी दे विच लिख्या है बच्चियो इटस अने जेक्टिव के वैलिट जस्टिफियेबल लीगल कानूनन इदा मतलू हुँँद है कानूनन उननों जिंदगी जिऊन दा इक कानूनन हक मिले हुए है असी ए सब करके की करके एर नो पल्यूट करके वाटर नो पल्यूट करके उननों इस हक तो वंचित कर रहे हैं डिस इनहरिट कर रहे हैं तो स्टुडेंट तो नो याद होना तो अटा एक चेप्टर सी दा अर्थ इज नो टार्स बाई कॉफी अनान सेम एही गल कॉफी अनान ने कही सी के असी अपनी अर्थ दी लूट को सुट करनते लगे हुए हैं असी फ्यूचर जेनरेशन दा हक वंचित कर रहे हैं उननों जीन दे तरिकेतों वंचित कर रहे हैं ये जड़ी अर्थ है ये साड़ी नहीं है इस अर्थ नो सानू अपनी फ्यूचर जेनरेशन नो संभाल के रखना चाहिए है स्टुडेंट्स में इस चैप्टर दी भी बहुत ही ज्यादा डिटेल स्टेडी किती हुई है इस दी सारी कॉम्प्रिहेंसिव इस्पलानेशन इस दे शॉट आंसर टाइप कुईस्टेंज लोंग आंसर टाइप कुईस्टेंज ते इवन के जड़ियां इस चैप्र दे एंड दे विच एक्ससाइजिस हैं ओना दे सुलूचन विच तौनू परवाइड केते हैं उमीद है के तुसी वीडियो ज़रूर देख्या हुएगा जे करें वीडियो तुसी नहीं देख्या ता मैं उपर तौनू इस दा लिंक प्रवाइड कर रहे हैं जो के आम पाशा दे विच बहुत जयादा बोलेया जाना है If the present generation does not read the writing on the walls, it would be willfully closing its eyes and pushing the future of mankind into jeopardy and extinction केंदे जेकर present generation है, मजुद्धा पीडी है, वो हो इस वार्निंग नू अन देख्या कर दी है Now, read the writing on the wall बच्यो एक एडियम है, इस नू अपा मुहावरा कहने है Read the writing on the wall नू कई बरी, see the writing on the wall भी कहा जाना है एदा मतलब है के कोई चीज सानू समने नजर आ रही है के हो सकती है, सानू परतक तोरते पता है के इस दा नतिज जाए होएगा लेकिन अपा उसनू पढ़दे नी, एथेगल कही गई है तफेर की होएगा, it would be willfully closing its eyes मनुखता दा प्विक है जेडा, ओसी जापड़ी अते एक्स्टिंक्शन विच पुष कर दा मांगे, तक दा मांगे जापड़ी दा मतलब हुंदे है जी अथे तवाड़ी ग्लोसरी दे बिच लिख्या हुया है A dangerous situation and likely to be lost or harmed एक जेही हालत, खतरनाक हालत, जिसके नुकसान होना वाजिब है, होना ही होना है अते extinction दा मतलब भी लिख्या हुया है कि a situation in which plant, an animal, a way of life stops existing कि जेही हालत, जिस विच कोई भी plant होवे, पोदा होवे, या कोई animal होवे, जीव होवे ओहो, जिवना ही बंद कर देवे, अलोब ही होजे, आप पा उसनों extinction कहने है ता एथे इस लाइन दा मतलब है है, कि जेकर आसी वार्निंग नूँ अन देख्या कर देए ता असी अपने मानवतादे फ्यूचर नूँ उस देख्या नूँ खत्रे विच ता पामागी पामागी अते नाल एवी होसाद है कि मानवतादा प्विच ही अलोब होजे इस दुनिया विच कोई मानव बचे ही ना स्टूडेंट्स आपा हुन इस चैप्टर दे राइटर डॉक्टर डीवी जिंदल बारे भी थोड़ी जानकारी प्रापत कर लेंदे हां तैना दा जड़ा चैप्टर लिख्या हुया है ओ है वाटर आ ट्रू अलिक्सर अलिक्सर दा मतलब ग्लॉसरी दे विच भी लिख्या हुया है आ मैजीक लिक्वेट दा इस बिलीव तू क्योर इल्लेंस और तू मेग पीपल लिव फोरेवर वही अमरितनू केहा जांद है कि अमरित पीन दे नाल शारियां बिमारीयां दूर हो जांदियाने ता अलिक्सर दा मतलब असी अमरितनू कह सकते सब्सक्राइब देख पा रहे हूं सब्सक्राइब देख पा रहे हूं सब्सक्राइब देख पा रहे हूं स्टुडेंट्स में प्लस वन अते प्लस टू क्लासिज दे जर्नल इंग्लिश आते इलेक्टिव इंग्लिश दे बहुत सारे वीडियोज बनाये हुए हान इना वीडियोज नू देखन दे ले तुसी यूट्यूब दी सर्च बारते जाके दीपक सूध लव लर्निंग तूली टाइप करो रिजल्ट वीच आई पहली साइट दे दीपक सूध दे जाके क्लिक करो इस तरह तुसी चैनल ते पहुंच जाओंगे जिते तुसी वीडियोज दे एक सेक्षन देखोंगे वीडियो से क्लिक करो तो अनू मेरियां बनाया हुए है सारियां वीडियोज तो अनू मिल जानगियां इसते तुसी जाके जदो फुल प्लेइलिस्ट करोंगे ता तोनो class 12 दियां सारियां वीडियोज मिल जानगियां इसे तरह तुसी बाकी class 11 ओना दी प्लेइलिस्टे जाके सारियां वीडियोज प्रापत कर सकते हों इसे तरह मैं Class 11 ते Class 12 ते Class 12 दिया ग्रैमर दिया वीडियो लिस्ट बनाई होई है ता ओ सारीय वीडियो ता प्रापत हो जानगी यां ते एक प्लेइलिस्ट English एलेक्टिव क्लास 11 दिवी है अतियो उस देविश तोनु सारियां क्लास 11 दियां प्लेइलिस्ट प्रापत हो जानगे हैं ता मैं तोनु सारियां नु अपील करदा हैं के एक वार तुसी दीपक सूध लव लर्निंग टू लीड चैनल ते जरूर विजट करो ऐसे शुरू करदे हैं जी वाटर कवर्स अबाउट सेवंटी फाइफ परसेंट अफ अवर प्लेनेट सो इट अपियर्स प्लेंटिफूल यंदे जेकर असी अपनी ग्रैते देखी ता उस ग्रैता पचातर प्रतिशात जड़ा हिस्सा है वो पानी नल्ट क्या वया है इस करके सौनु आयं लगदा है के पानी ता बहुत है बहुत आच है प्लेनिफोल मतला हुटा है जोदो चीज बहुत ज़्यादा होएं कि जड़ा हिस्सा है इसदे विचो 97 परेसेंट जड़ा हिस्सा है इसदे साल्टी है नमकीन है, ते गित्हे मिलदा है सान्णू ocean water ocean एही साढ़े जड़े अट्लांटिक ओशन है, पैसिफिक ओशन है या इंडिया नोशन है, यह सारे जड़े हिंद महासागर साढ़े तिन महासागर ने, ओना दे विच्छ जिन्ना भी सान्वो पानी मिलदा है वह साल्टी है, उना दे विच्चे सानू जिनना भी पानी मिलदा है हो, साल्टी है, नमकीन है, उसनो अपा पी नी सकते Of the 3% that is fresh water, most is frozen in glaciers and polar ice caps उन 97% पानी अपा पी नी सकते, बाकी किना रह गया? 3% ता 3% पानी दावी जड़ा हिस्सा है, उसनो उसी fresh water ता कह देने है पर उस विच्चो ज़्यादा तर जड़ा हिस्सा है, उस जाता glacier दे विच्च सानू या फिर polar दे विच्च, जिसनो अपा नोर्थ पोल या साउथ पोल कहने है, उतरी तरूफ, दखनी तरूफ कहने है, ओधियाँ जड़ियाँ ice caps ने, जड़े के बरफ नल टके होई ने, ओधे विच्चो सानू फ्रोजन मिलदा है, मतलब के हो हो, जम्या होया पानी मिलदा है, हलाके हो fresh water ज़रूर है, लेकिनो पानी जम्या होया है इदा मतलब की होया, as a result, only 1% of the earth's water may be available for drinking, इस दे सिटे वजो केवल 1%, सिरफ 1% है जी तर्ती दा पानी, जो के पीन दे ले ही साड़े को ले available है, उपलब्ध है, moreover, the earth's water supply is fixed, no new water is being made, इस तो भी वड़ी का ले है, के जड़ी तर्ती दी water supply है, देखो पानी कितो दांद है न ओन्हों अपा water supply कहना है, पानी धी जडी water supply है साड़ी तर्ती ते है, ओं फिक्स है, फिक्स दा मतलब के लिए के नमा पानी पैदा नही हो सागता, जो साटे को ले तर्ती ते मुझूद पानी है, ओ ही सानु प्रियोग करना पौँगा, होर पानी नही पैदा हो सागता, we have the same amount of water now as there was when the earth was created the writer this is the water we have, this is the water we have and we must preserve its quality water is the foundation of food and life, water is our most precious resource, air is the next water water is our most precious resource, resource is a noun a supply of something that a country, an organization or a person has and can cause especially to increase their wealth we cannot live without water, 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 man has through the ages sought in vain for the imaginary elixir of life the divine amrita a draft of which was thought to confer immortality 강요 which means that we have to go back and back to the future so the source of water supports the άgeic culture then kind of influence, on which science means the first月 तो भी कि आजन्द है ते वे समझश दा है कि ढम अ टो ड्राफ्ट दा मतरव ग्लोसरी दे विच लिख लग्या है अ फिलोफ कूल है अ स्मॉल अमाट जो ठंडी जी हवादा चाहूं कांद आसी उसनो ड्राफ्ट केनी है लेकिन अधे मतलव है इक बूंध तो केंदे उस दीक बूंद नाल immortality परदान हो जान दी है कौन फर दा मतल हुंदा है जी परदान होना इmmotality दा मतल हुंदा है जी अमरता, अमर हो जान दा जी बंदा, के जेकर मनू divine अमरत दीक बूंद मिल जे, ता मैं अमर हो जूँ इस चीज़ दे पिछे मनूख चीरा दो पर आव है बर्दा ट्रू एलेक्सर अफ लाइफ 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 लाइज नियर टू आवर हैंट्स पर केंदे जड़ा सच्चा अमरित है जिंदगी दा, ओता साड़े हत्थां और जिंदगी दा, वाइफ लाइज लाइज फोवर हैंट्स और इट इस दा कॉंनेस्ट अफ लिक्वेड़ प्लेन वाटर जिंदगी जिनने भी सण बिक्वेड मिल देने है तरल पदार्थ मिल देने हम्ना दीचो सब्तों कॉमन है सब्तों आम है ते हो की है? प्लेइन वाटर एथे सीवी रमने कहना चाह रहे हैं के व्यर्थ तो इंसान पिछे पया हुया है अब है आत दे, अमरत दे विच्छे पया हुया हो लेकिन असली अमरत ता सड़ा पाणी है जड़ा साथे कोड़े मुझूद है जिस दिया सी संभाल नहीं कर रहे है देट इस वाई मोस्ट ओफ आर सिविलाजेशन और इंपोर्टेंट सिटीज ग्रू अंदा बैंक्स ओफ बिगर रिवर्स ओनली के अधे एही कारना है जिनिया साथिया सब्यातावाँ अते होर जड़ियां महत्तप पून जड़े शेर सिगे ओहो वड़ियां वड़ियां रिवर्स दे बैंक्ते नदियां दे किनारें ते ही पनपियाने सब्यातावाँ ओथे ही जन्मियाने ओथे ही पलियाने तेदा बच्चे असी देखिया है सिंद काटी दी सब्याता हुए सिंदु दर्या कोडे पैदा हुई इसे दरा होर भी अप इतिहास चपढ़े है बच्चे किल यह सब्याता हुने वी जिन्यों जन्मियाने या पलियाने या वना चभिकास हुए है ओहों दर्या या किसे नदीदे किनारेते ही होया है आवर एंशियंट रेलिजियस टेक्स एंड एपिक्स गिवा गुड इंसाइट इंटो दी वाटर स्टोरेज एंड कंजर्वेशन सिस्टम एंड प्रिवेल्ड इन दोस डेज केंदे साथियां पुरातन जड़ियां था आर्मीक किताबा ने या एपिक्स ने एपिक्स दा मतलब अच्छे होंदा है महा काव जिमें रमायन है बच्चों है एपिक है है महा काव है जो के बहुत वड़ी कोई बुक एक कवीता दी शेप च लिखा जानदा है उसनों अपाँ एपिक हैने जदों सियनों देख देया है ता साननों वाटर स्टोरेज अते कॉंजर्वेशन सिस्टम दे बारे पता लगदा है गुड इंसाइड दा मतलब साननों दे बारे जानकारी मिल दी है के पाणी नू संभाल के रख्या जानदा सी ते कॉंजर्वेशन सिस्टम दी ओही संभाल नू केहा जानदा है के इस तरह दा सिस्टम होंदा सी के पाणी नू संभाल ले जानदा सी अते ओना दिना देवीचे प्रिवेल्ड प्रिवेल्ड आ मतलब बच्चे ओतो आडे ग्लोसरी च लिखे है तो एग्जिस्ट और बी कॉमन एटा पर्टिकुलर टाइम और स्पेस ता किसे समय देवीचे जदो कोई चीज मौझूद हुन दी है जदो कोई पर्चलन होंद है ता आप आनू प्रिवेल केने ओना दिना देवीचे पर्चलन सी के पाणी नू समभाल के रख्या जानदा सी आते इना बारे साननू पता लागदा है तार्मी कताबां आते एपिक्स दे भी चाहूँ ता एपिक बच्चे ओ तो टो टी ग्लॉसरी दे भी ची लिख्या हुए है आ लॉंग पाइम होना ग्रेट सब्जेक्ट किसे सब्जेक्ट दे ओपर कलंभी पाइम लिखी जान दिया जिमें कि मैं तो नू दसे है रमाइन है महापारत है ता एपिक्स ने क्योंकि है कभी तावादी शेप्च लिखे गए ने The Indus Valley Civilization that flourished along the banks of the river Indus and other parts of western and northern India about 5000 years ago had one of the most sophisticated urban water supply and sewage systems in the world ता जिमे के पेला भी के है कि जडी के Indus Valley Civilization है सिंदू काटी दी सब्ब्या था जिसनों आपा कहने है ता ओ फ्लरिश हुई ओ विक्सित हुई कि थे Indus River दे bank दे सिंदू नदी दे किनारे दे विक्सित हुई अते हे कुछ पच्छमी दे उत्तर पारत दे विच्च भी विक्सित हुई है 5000 साल पहला सानू पता लग है कि उस समय उना दे कोले आधुनिक अर्बन वाटर सप्लाई सी सफिस्टिकेटिर दा मतलब बच्चे हुँदा है जिमें कि आधुनिक होवे बहुत ही विक्सित चीज होवे असी उसनों सफिस्टिकेटिर कहने है ते उन अधा जड़ा स्विच सिस्टम सी जिन्हों आप अपन्जाबिच सिवरेज कहने है ओ भी संसार देविच उस समय बहुत ज़्यादा अपने आपचा आधुनिक सी अधे लिख्या ना वन ओफ दा मोस्ट सफिस्टिकेटिर अद्बन वाटर सप्लाई एंड स्विच सिस्टम्स मैं जिमें के बच्चे तनू पहला कहा सी के जदो भी वन ओफ वाला फ्रेज आवे ता तुसी जड़ा एंड वाला वर्ड है जिस पल्यूरल नाउन दी गाल हो रही है कहिया दे बिच्चों एक ता ओ जड़ा कहिया वाला नाउन है असी उसनू ऐसे ज़रूर पाना है ता असी ऐसे करके सिस्टम दे पिछे ऐस पाया है ता उस समय ते जड़े लोग सी के वो वेल अक्वेंट सी नाउन एक्वेंट दा मतलब तो अड़ी ग्लॉसरी दे बिच लेक है किसे चीज नू अपा जान दे हुई है अपा उसनू एक्वेंटेड कहने है ते एक गल्दा ते आ रखना है कि अक्वेंटेड दे नाल हमेशा विद प्रेपोजिशन अंदी है ता हो हाईजीन दे नाल फैमिलियर सी के जी ओन दे नालो जानू सी हाईजीन दा मतलब हुँदा बच्चे उ सफाई ता साफ सफाई बारे लोग जान दे सी अथे ए चीज देख सागदे हैं सी कि में के जड़े सानू मोहिंचो दारो ते हरपा दे रुइंज मिलेने रुइंस मतलब जड़ेया खंडर हिमारतल लेहने ता उनन दे गलिया दे न सीब दा मतलब यह थे लिख्या है, flow slowly and in small quantities through something or into something trickle. रिस्के जदो पाणी निच्चे जानदा है बच्चे उसनु अपा सीब कहने है. क्योंके जंगलां दे विच वेजिटेशन बनास्पती बहुत हुंदी है, ताहों की कर दिया, water दा flow ब्रेक कर दिया, ताह वाटर अगे जानी सागदा, ताहों रिस्रिस के पाणी दे निच्चे चला जानता सी. इस ग्राउंड वाटर इन टरन फीड्स वेल, लेक्स और रिवर्स. ताह ए जड़ा पाणी अंदर चला जानता सी, यसनु ग्राउंड वाटर कहनदे सी, आगे फिर जड़े ओदोंदे खूब होंदे सी, या लेक्स होंदी जानी सी, चिला नदियां नदी एरिया फ्रोम विच्राउंड lud alter लेरे फिर्श और लेक्रा नी जिस एरिया तो लेक या रिवर चेजनन्द है, तौ उस एरिया न्युven अपका कैट्विड कहने हैं, तौ ए बहुत ही ज्यादा सड़्ली महतापून एरिया हुझ है क्योंके पानी सड़्ल्याद नदिया चिलादे विच आरह है तौ वौटर catchments suddenly बहुत ज़्यादा जरूरी हुन देने forest नू जेकर असी जंगला नू protect कर देने तादा मतलवसी water catchments नू protect कर रहे हैं In ancient India, people believed that forests were the mothers of rivers and worship the sources of these water bodies. प्रातन पारत देवी जड़े लोग सिगे ओ हुए मन दे सी कि जड़े जंगल ने एहे नदियां दियां मामा ने पत्यों नदियों पूजा कर दे सी इना water bodies ता बच्यों अपा कै देने हैं वैसे साड़े प्राणे लोग साड़े प्राणे लोग पड़े लिखे नी सी पर अपले ख्यां चपए हुए सी पर बच्यों नदि एक खासिया सी नेचर देनाल जुड़े हुए सी ओ जंगलां दी रुखां दी इना दी पूजा करते सी ता ओ कोई कारण सी ओ कारण एही सी क्योंकि उन्हों पता सी कि जड़े जंगल ने साड़ी नदियानों पाणी दिन देने वाटर कैच्मेंट्स ने इस करके उन्हों दी पूजा कर दे